Hello friends, Bihari recipe dot com में आपका स्वागत है। मैं सीमा तिवारी आज आप लोगों को लहसुन छीलने का आसान तरीका बताऊंगी। अक्सर हम लोग अचार बनाते हैं तो हम लोग को ये प्रॉब्लम होता है कि लहसुन छीलने में बहुत ही दिक्कत होता है, नाखूनों में दर्द होने लगता है। इसलिए हम एक नए तरीके से ये बहुत ही जल्दी छिल जाए नाखून, जल्दी छिल जाए लहसुन आसान तरीके से। तो देखिए हम यहाँ ढाई सौ ग्राम लहसुन लिए हैं और इसको कुछ इस तरीके से दाना दाना में तोड़ लिए हैं। इसको पहले तोड़ लेना है, फिर हम आगे दिखा रहे हैं आपको। तो देखिए हम लहसुन का तोड़ करके सबसे पहले एक कढ़ाई रखेंगे या तवा, कोई भी चीज़ आप रख सकती हैं जिसमें ये आसानी से हल्का सा गर्म करना है, ज़्यादा नहीं। तो कढ़ाई को गर्म कर लीजिए हल्का और इसको हल्का आंच पे इसको भून लीजिए। हल्का सा भूनना है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा इसको भूनना है ताकि जो लहसुन है वो अंदर से सिकुड़ जाता है और इसका छिलका ऊपर ऊपर से होने लगता है। तो आप हल्के हाथों से भी इसको मिक्स कीजिएगा, मसलिएगा तो बहुत ही आसान तरीके से निकल जाता है दाना लहसुन का। तो देखिए हम इस तरह से इसको निकाल के दिखा रहे हैं आपको। तो देखिए लहसुन को जो है हल्का सा गर्म करना है, ज़्यादा पकाना नहीं है, हल्का सा बिल्कुल भूनना है। देखिए अपने आप ये छिलका थोड़ा अलग होने लगा है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। कई लोग जो है इसे पानी में भी उबाल के करते हैं, तो पानी में एक थोड़ा गर्म करके उसमें डालेंगे तो छिलका आसानी से उससे भी उतर जाता है। लेकिन यदि हमको अचार बनाना है तो उस तरह से पानी में उबालिएगा तो अचार लहसुन में पानी चला जाता है और वो अचार के लिए सही नहीं होता है। इस तरह से बनाइएगा अगर आप डायरेक्ट भून के, तो ये अचार में भी जाएगा तो अचार में नुकसान नहीं करता है पानी। तो देखिए ये बिल्कुल रेडी है, इसका हम छिलका उतार के आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए बहुत ही आसान तरीके से हल्का ठंडा हो गया है, बिल्कुल ठंडा हो गया है। और देखिए कितना आसान तरीके से इसका जो है ये छिलका उतर जा रहा है। मिनटों में ये छिलके बिल्कुल रेडी हो जाएगा अचार के लिए, जो भी ज़रूरत हो सब्जी के लिए, बहुत ही आसान तरीके से छिल जाता है। तो फ्रेंड्स देखिए हमने सारे तो देखिए सारा लहसुन छिलके हम रख लिए हैं। इसको अचार बनाइए या सब्जी में इस्तेमाल कीजिए या स्टोर करके रख भी सकती हैं। तो फ्रेंड्स हमारे वीडियो को देखकर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में ज़रूर बताइए आपको ये लहसुन छीलने का टिप्स कैसा लगा। धन्यवाद।